Hello friends, welcome to stitch by Radhika. I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ Dhoti Salbar की cutting और stitching शेयर करूंगी बहुत ही आसान तरीके से। उम्मीद है वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। इसको तैयार करने के लिए मैंने जो फैब्रिक लिया है ये ढाई मीटर फैब्रिक है और यहाँ पर जो है इस फैब्रिक को धूम का कपड़ा बोलते हैं। आपकी साइड आप चेक कर लीजिएगा इसको क्या बोलते हैं। तो यहाँ पर इस salbar को बनाने के लिए आपके लिए तीन चार मेज़रमेंट लेने होंगे। पहला आपको लेंथ का लेना है, कमर का लेना है और बैक का साइज़ लेना है, प्लस आपको जो मोरी रखनी है वो लेनी है, ठीक है। इन चार मेज़रमेंट के साथ हम इस Dhoti Salbar को तैयार करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इस फैब्रिक को इस तरीके से ओपन कर लेंगे और जो किनारे वाली दो साइड हैं इनको दोनों को आपको इस तरीके से बराबर करके पकड़ लेना है और इस तरीके से इसको बिछा लेना है। तो ये जो फैब्रिक है अब ये डबल फोल्ड फैब्रिक है और इसकी जो तीन साइड है ये ओपन होगी और एक साइड जो है ये बंद वाली साइड होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है ये ओपन साइड है और इसकी तीन साइड जो है इसी तरीके से ओपन होंगी और एक साइड जो है ये बंद होगी। तो ये वाली जो साइड है इस तरीके से ये जो है ये बंद वाली साइड है। अब जो बंद वाली साइड है आपको इस तरीके से कोना पकड़ना है उसका और दूसरे कोने से इस तरीके से मिला लेना है। तो ये इस तरीके से जो है ये ओरेप शेप बन जाएगा। अब यहाँ से जो आपको एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है इसको आप कट करके निकाल देना है। यहाँ से जो है बेल्ट तैयार हो जाएगी। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आपको दो कोने जो है वो बहुत ज़्यादा लंबे दिख रहे होंगे, यानी कि ट्रायंगल शेप में दिख रहे होंगे और एक कोना जो है वो आपको चौकोर में दिख रहा होगा। तो जो यहाँ पे दो कोने लंबे वाले कोने हैं इसमें से आप किसी भी साइड से लेंथ का मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो ये दोनों ही साइड बराबर रहेंगे, आप किसी भी साइड से इसका मेज़रमेंट ले सकते हैं, ठीक है। तो मैंने इस तरीके से एक साइड जो है इसको ले लिया है। अब यहाँ पर हम जो है लेंथ का मेज़रमेंट करेंगे। तो यहाँ पर आपको इंची टेप लेना है और ऊपर साइड से पाँच इंच जो है मैं निकाल के रख रही हूँ, यानी कि जो भी आपकी बेल्ट की लेंथ है वो आपको यहाँ पे निकाल देना है। उसके बाद आपको जो आपकी टोटल लेंथ है, यानी कि जो salbar है आपकी उसकी टोटल लेंथ है उसको मेज़र करना है। तो इस salbar की जो टोटल लेंथ है वो है थर्टी टू इंच यानी बत्तीस इंच। तो हम बत्तीस इंच पे मार्क करेंगे। इसके बाद मैं इसमें तीन इंच जो है वो एक्स्ट्रा लूँगी, जिसमें क्या होगा, हम जो नीचे की तरफ कोन आता है एक, उस कोन के लिए हम यहाँ पे तीन इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं और इसी तीन इंच में हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन भी चला जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा तीन इंच मैंने नोक के लिए लिया है जो नीचे की तरफ आती है। अब इसके बाद यहाँ पे हमने इस तरीके से स्ट्रेट कर लिया है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उस साइड का हम उसको निकाल देंगे। तो आप इस तरीके से स्ट्रेट लाइन कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी तिरछी रखी हुई है, बिल्कुल स्ट्रेट नहीं की है।
एंड इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके आप इसको कट करके निकाल दीजिए। तो इस तरीके से हमारी जो लेंथ है उस अकॉर्डिंग ये कपड़ा जो है वो फिक्स हो गया है। अब जो है हम यहाँ पे जो मोरी है उसका मेज़रमेंट लेंगे, प्लस यहाँ पे आसन का लेंगे। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से इंची टेप रखना है, जो भी आपकी मोरी है तो उस मोरी के अकॉर्डिंग आपको वहाँ तक इंची टेप लेके आना है जहाँ पर आपका मेज़रमेंट आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे साढ़े पाँच आ रहा है, क्योंकि हाफ इंच जो है हम इसको फोल्ड कर देंगे दोनों साइड से। तो यहाँ पर साढ़े पाँच पे इस तरीके से मैंने जो है वो कट का निशान लगा लिया है। अब जो आसन है यहाँ पे वो आसन मैंने लिया है यहाँ पे साढ़े आठ इंच का, और यहाँ पे मैंने दो इंच जो है इसकी चौड़ाई रखी है। तो इस तरीके से हमने दो इंच का एक बॉक्स बना के इसको सिंपली गोलाई में कट कर दिया है, ठीक है। लेंथ इसकी हमने साढ़े आठ रखी है और जो चौड़ाई रखी है वो हमने रखी है यहाँ पे दो इंच, क्लियर। तो इस तरीके से हमारा आसन भी कट हो चुका है। अब देखिए दूसरी वाली जो साइड है यहाँ पे जो कोन था दूसरा वाला, इस साइड आपको यहाँ पे दो इंच या फिर डेढ़ इंच दोनों में जिसमें भी आप कंफर्टेबल हो वो आप यहाँ पे मार्क कर लीजिए और उसको कट कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच पे कट किया हुआ है। तो I hope यहाँ तक की cutting में आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। तो यहाँ पर जो है मैं आपको एक तरीके से एक बार और दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस साइड जो है हमने यहाँ पे डेढ़ इंच का निशान लगा के इसको कट किया हुआ है और यहाँ पे हमने आसन लिया हुआ है साढ़े आठ इंच इसकी लेंथ है, ढाई इंच से दो इंच आप रख सकते हैं अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे मैंने दो इंच की चौड़ाई रखी है आसन की। इसके बाद नीचे की साइड हमने साढ़े पाँच इंच की मोरी का निशान लगाया है एंड इस तरीके से जो है इसकी हमने cutting कर ली है। अब हम इसकी यहाँ पे बेल्ट की cutting करेंगे। तो जो हमारे पास कपड़ा बचा हुआ था साइड से, उससे जो है हम यहाँ पे बेल्ट निकालेंगे। तो यहाँ पर जो बेल्ट है उसके लिए आपको यहाँ पे बैक का जो मेज़रमेंट है वो चाहिए होगा। तो यहाँ पर जो बैक का मेज़रमेंट है वो है थर्टी, जिसमें हम टेन इंच एक्स्ट्रा ऐड करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा फोर्टी। अब फोर्टी का हम हाफ कर लेंगे जो कि आएगा हमारा ट्वेंटी यानी कि बीस इंच। तो इस तरीके से हम जो है ये बीस इंच की बेल्ट जो है इसकी cutting करेंगे और बीस इंच में ही मेरा एक्स्ट्रा मार्जिन जो है वो मैंने ले लिया है। तो इस तरीके से हम जो है बीस इंच पे निशान लगा के इसको कट कर लेंगे। चौड़ाई की बात करें तो मैंने यहाँ पे साढ़े सात इंच की जो है वो चौड़ाई रखी है और तैयार जो बेल्ट रहेगी वो हमारी पाँच इंच की रहेगी, ठीक है। इसमें से हाफ इंच नीचे फोल्ड करने के लिए चाहिए होगा और दो इंच का हमारा नेफा हो जाएगा, तो तैयार बेल्ट पाँच इंच की रह जाएगी। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो stitching करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे जो आसन है इन दोनों को अलग-अलग सिल लेंगे, यानी कि यहाँ पे जो है हम इसको स्टिच कर लेंगे, ठीक है। अभी आप इसको ओपन मत करिएगा, बस जैसा है उसी को ऐसे ही रख कर स्टिच कर लीजिए दोनों आसन को, ठीक है। अगर आप इसको ओपन करेंगे पूरा तो आप हो सकता है कंफ्यूज हो जाएं। अगर आप बिगनर्स हैं तो बिल्कुल ओपन मत करिएगा, जैसा है वैसे ही रख के इसको अभी सिलाई कर लीजिए दोनों आसन पे। उसके बाद यहाँ पर जो हमने डेढ़ इंच का निशान लगाया था इसको आपको स्टिच कर लेना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो है आसन को यहाँ पे स्टिच कर लिया है इस तरीके से। दोनों आसन जो है हमारे स्टिच हो चुके हैं। प्लस हमने जो यहाँ पे साइड में डेढ़ इंच का जो कपड़ा कट किया था वो भी मैंने उल्टी साइड से इस तरीके से स्टिच कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग, यहाँ पे आप I hope समझ गए होंगे। तो हमने क्या किया, केवल आसन अभी स्टिच किया है और साइड से जो हमें यहाँ पे नोक आती है उसको हमने यहाँ पे स्टिच कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैंने इसको इस तरीके से ओपन कर लिया है। अब अच्छा, अब हमें क्या करना है, नीचे की साइड जो ये मोरी हमने कट लगाया था मोरी के लिए, अब इसको हमें जो है वो फोल्ड कर लेना है। अच्छा, बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे पाचे बनाते हैं, तो पाचे के लिए आपको क्या करना होगा, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको आपको कट कर देना है और यहाँ पे जो है सिंपली आपको पाचे बना लेने हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे जो मोरी वाली साइड थी, यहाँ पे हमने जो नोक निकली थी इसको हम इस तरीके से पहले एक सिंगल फोल्ड लेंगे और उसके बाद एक और डबल फोल्ड लेंगे और इस तरीके से हमें जो है पे नोक जो है वो तैयार कर लेनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको इस तरीके से स्टिच कर लिया है। अगर आप यहाँ पे पाचा बनाते तो आपको इस तरीके से स्टिच नहीं करना होता, आप सिंपली यहाँ पे पाचे बना के इसको कंप्लीट कर लेते, ठीक है। तो ये जो है हमारी इस तरीके से कोन जो है या फिर नोक जो है ये तैयार हो चुकी है स्टिच होके। अब जो है हमें इस तरीके से मैंने इसको ओपन करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं दोनों साइड जो है ये आसन है एंड इसकी इस साइड जो है ये दोनों आपको इस तरीके से पकड़ने हैं और इस तरीके से इसको आसन जो है इसको बीच में कर लेना है। और जो हमने डेढ़ इंच का जो स्टिच किया था वो आपका इस तरीके से साइड में आ जाएगा और जो दोनों आसन है वो आपके सेंटर में आ जाएंगे। अब जो नीचे मोरी का जो निशान लगाया था हमने साढ़े पाँच इंच पे था, तो अब वो जो है यहाँ पे पाँच इंच रह जाएगा क्योंकि हाफ इंच फोल्ड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, दोबारा से यहाँ पे आपको मेज़र कर लेना है पाँच इंच, क्योंकि हमारी जो मोरी है वो पाँच इंच की है। और उसके बाद यहाँ पर जो है आपको सिलाई लगा लेनी है। सिलाई जो आप स्टार्ट करें वो आप आसन से स्टार्ट करिए, जिससे कि आसन जो है वो ऊपर नीचे ना हो, ठीक है। तो आसन से स्टार्ट करनी है और नीचे तक सिलाई लेके आनी है। एंड इसी तरीके से आपको दूसरी साइड भी करना है, आसन से लेके नीचे तक लेके आना है। अब हमें यहाँ पे इसको जो है बेल्ट से अटैच करना है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान से समझना है क्योंकि मेन चीज़ इसमें जो है वो प्लेटों का ही है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम जो बेल्ट है हमारी उसमें हम यहाँ पे चार निशान लगाएंगे इस तरीके से। दो हमारे सेंटर के निशान होंगे, यानी कि एक फ्रंट का होगा और एक बैक का होगा, और दो निशान जो होंगे वो हमारे साइड के होंगे, जो दोनों साइड आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है मैंने कपड़ा ज्वाइंट किया था तो वो जो है दोनों निशान मैंने सेंटर में ले लिए हैं और साइड वाले मैंने यहाँ पे कट का निशान लगा लिए हैं।
अब जो है हम इसको, हमारा जो नीचे हमने तैयार किया था इसका पार्ट, इसको हम अटैच कर लेंगे बेल्ट से। तो इसके लिए क्या करना है, जो हमारे सेंटर वाले निशान हैं इसको हमें आसन जो हमारे दोनों हैं इस तरीके से इसके बिल्कुल बराबर लेके आना है। जो फ्रंट का निशान है वो फ्रंट वाले आसन से एंड जो बैक का निशान है वो बैक वाले आसन से आएगा। एंड इसके बाद जो हमने यहाँ पे डेढ़ इंच का जो निशान हमने लगाया था उसको कट किया था वो जो है यहाँ पे आएगा बिल्कुल किनारे वाली साइड। और जो यहाँ पे प्लेटें पड़ेंगी वो प्लेटें जो पड़ेंगी वो जो हमने डेढ़ इंच का जो निशान लगाया था उसी साइड के लिए प्लेटें पड़ेंगी, चाहे फ्रंट से हो या बैक से हो। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है ये किनारे वाली साइड के लिए प्लेटें पड़ेंगी। एंड इसी तरीके से अब देखिए यहाँ पे से स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर दूसरी साइड के लिए प्लेटें पड़ेंगी, यानी कि दूसरे वाले कोने की तरफ। और जो यहाँ पे डेढ़ इंच का जो हमने स्टिच किया हुआ है ये हमारे साइड से आ जाएगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि साइड वाला जो निशान है यहाँ मतलब इसी साइड के लिए दोनों तरफ से प्लेटें पड़ेंगी। इस साइड वाली इस साइड को पड़ेंगी और इस साइड वाली इस साइड को पड़ेंगी, ठीक है। तो चलिए अब इसकी stitching कर लेते हैं। यहाँ पे बस आपको प्लेटें को जो है वो उसको ध्यान से समझना होता है क्योंकि प्लेटों में ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाती है। तो आप देख सकते हैं ये जो है ये डेढ़ इंच वाला निशान है और ये जो हमने साइड वाला जो कट था उसको लिया हुआ है। अब इस तरीके से हम इसको बराबर करके रखेंगे इसको और यहीं से हम प्लेटें डालना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से आप देख सकते हैं मैं जो प्लेटें डाल रही हूँ वो उसी साइड को डाल रही हूँ जिस साइड ये डेढ़ इंच का निशान है, ठीक है। अब बस इसी तरीके से आपको जो है प्लेटें डालते जाना है। अब इसी तरीके से आपको जो है यहाँ पे प्लेटें डालते जाना है और प्लेटें कहाँ तक डालनी है, जब तक आपका जो सेंटर वाला निशान लगाया था अपने बेल्ट में वो ना आ जाए और जो अपने आसन का निशान है वो उससे बराबर ना आ जाए, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पे दस इंच के गैप में आपको जो प्लेटें हैं वो डालनी है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आप बीच बीच में मेज़र करते रहिएगा क्योंकि प्लेटें जो है वो ऊपर मतलब कम ज़्यादा ना हो जाए, एक साइड कम हो जाए एक साइड ज़्यादा हो जाए, प्रॉपर आनी चाहिए प्लेटें जो हैं आपकी। और एक एक इंच की जो है आप प्लेटें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो निशान है सेंटर वाला वो आ चुका है। अब जो है हम यहाँ से अब दूसरी साइड के लिए प्लेटें जो है वो स्टार्ट कर देंगे, यानी कि जैसे ही आपका सेंटर वाला निशान आ जाएगा उससे आपको क्या करनी है, साइड की तरफ जो है प्लेटें डालना स्टार्ट कर देना है।
तो अब जो है हम यहाँ पे दूसरी साइड के लिए प्लेटें डालना स्टार्ट कर रहे हैं। तो I hope आपको जो प्लेटें हैं वो क्लियर हो गई होंगी। जो प्लेटें हैं आपकी उनका जो फेस रहेगा वो किनारे वाली साइड के रहेगा, चाहे फ्रंट हो या फिर बैक हो, दोनों साइड से आपको जो है वो किनारे वाली साइड के फेस करते हुए आपको प्लेटें डालनी है। क्योंकि आपने देखा होगा यहाँ पे जो साइड होती है वहाँ पर आपकी जो है इस तरीके से राउंड शेप बनता जाता है। वो तभी बनेगा जब आप दोनों साइड से जो है आपको जो उसका फेस है वो किनारी साइड को करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये जो है अब दूसरा वाला स्टार्ट हो चुका है, यानी कि दूसरी किनारी जो है वो आ चुकी है। तो उसमें भी मैं जो है इसी तरीके से इसको डालती जा रही हूँ। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है इस तरीके से ये गोलाई का शेप बनता जा रहा है। तो चलिए अब इसको जल्दी से करते हैं कंप्लीट, और जब इसे कंप्लीट हो जाता है उसके बाद जो है मैं आपको एक बार और दिखा दूँगी, इससे आपको समझ में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है हमने प्लेटें डाल के इसको कंप्लीट कर लिया है। तो हमारी जो प्लेटें हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं। तो इस तरीके से सीधी साइड से आप देख सकते हैं ये इस तरीके से जो है आ जाएंगी। अब ऊपर की साइड हमें डालनी है इलास्टिक। तो इलास्टिक के लिए आपको करना क्या है, जो आपका कमर का मेजरमेंट है उसमें से आपको जो है ये फोर इंच यानी कि चार इंच जो है आपको माइनस कर देना है। और उसके बाद हाफ इंच केवल मैं इसमें एक्स्ट्रा लूँगी, क्योंकि हमें यहाँ पे स्टिच करना है, इसको इस तरीके से ज्वाइंट करना है उसके लिए। तो यहाँ पर साढ़े चौबीस जो है वो कमर का मेज़रमेंट है, जिसमें हम चार इंच कम करेंगे तो साढ़े एक साढ़े बीस इंच हो जाएगा। इसमें हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे तो इक्कीस इंच जो है हो जाएगा ये, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने जो है ये टोटल इक्कीस इंच की जो इलास्टिक है उसको रखा हुआ है। अब जो इलास्टिक है हमें इस तरीके से पूरी राउंड में इसको लगा देना है। तो आप जो है इसे उल्टी साइड से इस तरीके से रखिएगा, जिससे कि आपको क्या होता है, अगर हम सीधी साइड से लगाते हैं तो वो एक पाचा जो है इधर उधर से निकालना पड़ता है, वो थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो सिंपली आप करना क्या है, इस तरीके से उल्टी साइड से ही आप इसको रखिएगा और इस तरीके से आप इसको सिलाई लगाते जाइएगा पूरे में, ठीक है। सिलाई जो है इलास्टिक पे मत लगाइएगा, कपड़े पर ही आनी चाहिए, वरना आप जब इलास्टिक को खींचेंगे अंदर की तरफ से तो वो खींचेगी नहीं। तो चलिए इसको इलास्टिक को पूरी गोलाई में हम लगा लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो है पूरी गोलाई में इलास्टिक को ऐड कर लिया है। अब जो गैदर्स हैं इनको इस तरीके से हमें बराबर कर लेना है खींचकर, और उसके बाद ऊपर से आपको एक सिलाई और लगा लेनी है जिससे दो गैदर्स हैं वो फिक्स हो जाएंगी, ठीक है। तो ये जो है ये इसका फाइनल लुक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है सारी प्लेटें जो है वो डल चुकी हैं और ऊपर हमारी इलास्टिक भी लग चुकी है। तो मैंने पूरी कोशिश की कि आपको जो है बहुत ही इजी तरीके से मैं इसको समझा पाऊँ एंड उम्मीद है आपको ये समझ में भी आया होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही होगी तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप इस चैनल से जुड़ने में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा इसी तरह की stitching से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.